पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना जिले का गांव संदेशखाली लगभग एक महीने से राजनीतिक तूफान के केंद्र में है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 1, 2 और 6 मार्च को पश्चिम बंगाल में होंगे। 6 मार्च को वह उत्तर 24 परगना में एक महिला रैली को संबोधित करेंगे, जहां संदेशखाली स्थित है। तो चलिए जानते हैं कि क्यों है ये गांव चर्चे में और क्या हुआ है अभी तक। मेरा नाम है अमरदीप और आप देख रहे हैं Vibes Of India.
Before we continue, make sure to subscribe to our channel and hit the bell icon for notification.
तो जानते हैं कि क्यों संदेशखाली में विवाद गहराता जा रहा है और आखिर इसकी शुरुआत कैसे हुई। तो ये सब जनवरी 5 की एक ठंडी सुबह को शुरू हुआ, जब करोड़ों रुपए के राशन वितरण, वितरण घोटाले में आरोपी टीएमसी नेता शाहजहां शेख के आवास पर ईडी द्वारा छापा मारा गया। शाहजहां के आदमियों ने न केवल ईडी अधिकारियों को उनके घर में घुसने से रोका, बल्कि उन पर हमला भी कर दिया। जिले के बशीरहाट सब डिवीजन में संदेशखाली में अंतिम निर्णय माने जाने वाले शाहजहां, जो जिला परिषद के सदस्य भी हैं, तब से फरार हैं। लेकिन उनके करीबी सहयोगियों का दावा है कि वह चीज़ों पर बहुत नियंत्रण रखते हैं। ईडी घटना के बाद बड़ी संख्या में स्थानीय महिलाएं सामने आई और आरोप लगाया कि शाहजहां और उनके आदमियों ने झींगा पालन के लिए ज़बरदस्ती उनकी ज़मीन हथिया ली और कई सालों से उन्हें प्रताड़ित कर रहे हैं और यौन उत्पीड़न भी किया है। अपनी पहचान छिपाने के लिए चेहरा ढके रखने वाली कई स्थानीय महिलाओं में से एक ने आरोप लगाया कि पार्टी के लोग हर घर का सर्वे करते थे और अगर कोई सुंदर महिला, खास करके एक जवान पत्नी या लड़की होती, तो वे उन्हें अपनी पार्टी के कार्यालय ले जाते थे। वे उस महिला को रात भर वहां रखते थे जब तक वे संतुष्ट नहीं हो जाते। महिला ने कहा कि शाहजहां की गैर मौजूदगी ने उन्हें उन यातनाओं के बारे में बोलने का साहस दिया है जिनका वे कई सालों से सामना कर रही हैं। महिलाओं ने बांस की लाठी और झाड़ू लेकर विरोध जताया और शाहजहां और शिव प्रसाद हजरा की तत्काल गिरफ्तारी की मांग करते हुए स्थानीय पुलिस थानों का घेराव किया था। इसके बाद पिछले शुक्रवार को तनाव बढ़ गया जब प्रदर्शनकारी महिलाओं ने हजरा के स्वामित्व वाले 3 मुर्गी पालन फार्मों को जला दिया, जिसके बारे में उन्होंने दावा किया कि वे स्थानीय ग्रामीणों से जबरन हथियाए गए थे और एक जबरदस्ती के भूमि पर बनाए गए थे। इससे बंगाल में विपक्षी दलों ने शाहजहां और उनके आदमियों को तुरंत गिरफ्तार करने की मांग तेज कर दी। महिलाओं के प्रदर्शन के कारण पश्चिम बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस को इस सप्ताह शुरू होने वाले उनके केरल यात्रा को कट करना पड़ा ताकि वह संदेशखाली में स्थिति की समीक्षा कर सके। संदेशखाली में महिलाओं से बात करने के बाद बोस ने इसे भयंकर और चौंकाने वाला कहा। अब जानते हैं कि हाल फिलहाल में वहां क्या चल रहा है। तो हाल फिलहाल में संदेशखाली को लेकर ताज़ा विवाद खड़ा हो गया है, जब भाजपा सांसद लॉकेट चटर्जी सहित कई महिला नेताओं को धारा 144 का हवाला देते हुए क्षेत्र में जाने पर हिरासत में ले लिया गया।
तृणमूल नेता कुणाल घोष ने कहा कि संभवतः दिल्ली से निर्देश है कि मार्च में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पश्चिम बंगाल आने तक संदेशखाली मुद्दे को जीवित रखा जाए, क्योंकि हर दिन भाजपा नेता संदेशखाली जाने के लिए कतार में हैं। शाहजहां के खिलाफ नए सिरे से प्रदर्शन शुरू होने के साथ ही पश्चिम बंगाल के डीजीपी राजीव कुमार शुक्रवार को संदेशखाली में मौजूद थे। पुलिस ने अब तक भूमि हथियाने और यौन उत्पीड़न के सिलसिले में 18 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें दो टीएमसी नेता और शाहजहां का एक करीबी सहयोगी शामिल है। शाहजहां जनवरी से फरार है, जब ईडी ने पहली बार उसके घर पर छापा मारा था। आगे का अपडेट हम आप तक जरूर लेकर आएंगे, तो इसके लिए सब्सक्राइब कीजिए Vibes Of India को। धन्यवाद।